जैसा कि आपको पता है, आज मैंने आपको साइंस की पीडीएफ अवेलेबल करा दी है। तो मैं आपको एक छोटा सा वीडियो बना के दूँगा, जिससे कि आपको पता चलेगा कि आपको नोटबुक पे वर्क कैसे करना है। ये आपका चैप्टर थॉट है। चैप्टर थॉट, उसके बाद चैप्टर नेम, डिफ़िकल्ट वर्ड्स, उसके बाद ये सारे डिफ़िकल्ट वर्ड्स लिखोगे वन टाइम्स, ठीक है। उसके बाद ये आपके शॉर्ट आंसर्स हैं, शॉर्ट आंसर हैं, इनको आप जो है ब्लैक स्केच से अंडरलाइन करोगे, ठीक है। किसे करना है? ब्लैक स्केच से अंडरलाइन करना है। देख लीजिए ये सारे आंसर्स हैं। क्वेश्चन अपनी बुक से कॉपी करोगे और उसके बाद उसके आंसर्स हैं। ये सारे आंसर हैं। ये लॉन्ग आंसर हैं, लॉन्ग आंसर वन है, इसके ये यही पूरा लॉन्ग आंसर यहाँ तक है, ठीक है। ये वन का पूरा पार्ट है। ये आपके डिफाइन देम, बेडरॉक को डिफाइन किया गया है, ये भी आप करोगे। Soil conservation, cover crop, top soil, deforestation, afforestation, terrace farming, activity. Activity में मैंने आप लोगों को ग्रा पिक्चर्स दी है, कंपोजिशन ऑफ पार्टिकल्स, जो आपको एक्टिविटी ड्रॉ करनी है, पेज नंबर 43 पे है और पेज नंबर 44 पे डिफरेंट लेयर ऑफ सॉइल है, ठीक है। आप पीडीएफ चेक करोगे तो उसमें आपको मिल जाएगा। Okay, but today I will learn about safety and first aid. Safety का मतलब होता है बचाव। ये हमारे लिए बहुत ही आवश्यक है, सबके लिए ज़रूरी है सेफ्टी। अगर कहीं एक्सीडेंट हो जाता है तो उसके लिए क्या ज़रूरी है, हमें उन रूल्स को फॉलो करना चाहिए, ठीक है। अगर रोड पे आप चल रहे हो तो आप उन्हें फॉलो करोगे। तो यहाँ पे कुछ रोड साइन दिए जा रहे हैं और ये रोड साइन हमारे लिए ज़रूरी हैं, ठीक है। जैसे कि आपको बताया गया है कि ये दिया साइन ये लेफ्ट टर्न का है, ठीक है। ये आपको राइट टर्न का दिया हुआ है। फिर उसके बाद यू टर्न का ऑप्शन दिया है, पहले जाना है फिर मोड़ के फिर आना, यू टर्न दिया है। पार्किंग प्रोफिटेड पी बना हुआ है तो इसका मतलब ये पार्किंग का है। ये ओवरटेकिंग का है साइन, है ना, ओवरटेक करना, जैसे कोई गाड़ी जा रही है तो उसको ओवरटेक करना है। फिर इसके बाद स्पीड ब्रेकर होते हैं ना, स्पीड ब्रेकर, रोड क्रॉसिंग, है ना, रोड क्रॉसिंग का साइन ये सिंबल बना होता है। ये रेलवे रोड एहेड, क्योंकि इंजन बना हुआ है इसलिए ये रेलवे रोड का है, क्रॉस करने का है। ये फुटपाथ है जहाँ पे ऑन फुट है, ये डेंजरस डिप है, है ना, ये तो डिफरेंट डिफरेंट है। हॉर्न प्रोफिटेड, तो आप लोगों को बताया जाता है कि इन सारी चीज़ों को फॉलो करना चाहिए। One way sign, one way का साइन है, नो एंट्री, है ना, कि नो एंट्री का साइन लगा हुआ है।
है ना? साइड रोड लेफ्ट, यानी कि रोड जा रही है, लेफ्ट में कोई रोड बनी हुई है, ठीक है। Right side, side road right, यानी राइट साइड कोई एक सड़क निकली हुई है। तो इन सब, ये आपकी जेब्रा क्रॉसिंग है, ये स्कूल है, नैरो रोड अहेड, ये पुलियों के पास अधिकतर बना होता है, जिग जैग रोड, स्टॉप। तो ये हमारे सारे रोड साइंस हैं। रोड साइन क्यों जरूरी हैं? Let's see the accident can occur without prior warning. जो एक्सीडेंट होता है पहले भविष्यवाणी करते हुए नहीं होता है कि हाँ एक्सीडेंट हो जाएगा या होने वाला है, ये अचानक होता है। एक्सीडेंट क्या होता है? अचानक होता है। तो they may take place anywhere, ये कहीं भी हो सकता है। Accident are mostly caused when we are not careful in what we do, यानी कि जो हम काम करने जा रहे हैं या जो काम करते हैं, अगर हम उसमें सावधानी नहीं बरतते हैं, सावधान नहीं रहते हैं, अपने आप को केयरफुल नहीं रखते हैं, तो एक्सीडेंट हो जाता है। सपोज करो कि आपकी मम्मी घर पे खाना बना रही हैं, अगर सावधानी से नहीं बना रही हैं, बाय मिस्टेक गैस ऑन रह जाती है और अचानक से उन्हें याद आता है गैस सिलेंडर का स्विच ऑन है, और जैसे ही वो जलाती हैं और तुरंत आग पकड़ लेती है, तो एक्सीडेंट ही तो है। आप घर पे बाथरूम में नहाने के लिए जाते हो, उसके बाद बाथरूम में जो वाटर है अगर उसे रैप नहीं करते हो, आप तो नहा के बाहर निकल आते हो, लेकिन कोई दूसरा व्यक्ति जाता है, फिसल जाता है और गिर जाता है, उसको चोट लग जाती है। ये एक्सीडेंट ही तो है, कहीं भी हो सकता है। आप जीने से सीढ़ियों को स्टेप बाय स्टेप चढ़ रहे हो, अचानक से पैर फिसल जाए, ठीक है, आपका एक्सीडेंट हो जाएगा। तो ये कहीं भी हो सकता है, ठीक है। We can prevent many of these accident if we are careful and follow certain safety rules. In accident से हम बच सकते हैं यदि हम उनको सावधानी पूर्वक रूल्स को फॉलो करें। जैसे कि आपको पता है कि आपके घर में खाना बनाया जाता है तो किचन में अक्सर एक्सीडेंट होता रहता है, है ना। मतलब कभी गैस ऑन, है ना, कभी चाकू लग जाती है, नाइफ, है ना, कभी-कभी फिसल जाते हैं घरों में, बाथरूम में, जिनके घर पक्के बने होते हैं, टाइल्स लगे होते हैं, अगर उनके घर में जरा सा भी पानी होता है तो वो फिसल जाते हैं, एक्सीडेंट हो जाता है। कहीं भी कहीं भी हो सकता है। तो हमें उनको एक्सीडेंट से बचने के लिए कुछ सावधानियाँ बरतनी चाहिए। जो रोड पे अगर चलते हैं तो हमें रोड पे सावधानी बरतनी चाहिए। When you pass through a city road take a look at sign. जब भी आप किसी शहर जाएँ तो रोड साइन जरूर देखें, है ना। Take, take a took, take a look at road sign, road sign places and small board near the road. In roads के किनारे आपको बोर्ड लगे होते हैं, उनको बहुत ध्यानपूर्वक देख के ही आपको गाड़ी को चलाना चाहिए। These sign depict the traffic rules which are for the protection of our pedestrian, pedestrians. जो भी यात्री होते हैं उनको बचाने के लिए होता है। And vehicle, vehicles too. These road sign are placed for our own safety. ये हमारी स्वयं की सुरक्षा के लिए ही बनाए जाते हैं, गवर्नमेंट अपने लिए नहीं बनाते। जो सड़क पे लोग ट्रैवल करते हैं, जो चलते हैं, आने जाने वाले लोगों को चेतावनी दी जाती है कि ये यहाँ पे प्रॉब्लम है तो आप गो स्लो, धीरे चलो। Those who do not follow these signs, जो लोग इन रूल्स को फॉलो या साइन को फॉलो नहीं करते हैं, hurt not any only themselves but others too. वो सिर्फ अपने आप को ही चोट नहीं पहुंचाते हैं बल्कि दूसरों को भी पहुंचाते हैं। भाई जिस आप, आप अगर किसी से टकराओगे तो आपको चोट लगेगी, साथ में जिससे टकराओगे उसको भी तो चोट लगेगी। We should always follow these road signs. ठीक है, तो हमें इन सारे रोड साइंस को फॉलो करना चाहिए, बिल्कुल करना चाहिए। ये रोड साइन है जो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। ठीक है, अब सेफ्टी तो रो-, ये सिर्फ रोड पे हो गई। अगर हमारा डिफरेंट वेदर है तो हमें उससे कैसे अपने आप को बचाना है। जैसे कि आपको पता है कि ठंडी जब बहुत ज़्यादा होती है तो हम लोग वुलन क्लोथ्स पहनते हैं, बरसात होती है तो रेन कोट पहन लेते हैं, हॉट होता है तो अम्ब्रेला, गर्मी ज़्यादा होती है। तो have you ever thought why do we have summer and winter vacation? आपको पता है कि समर और विंटर वेकेशन क्यों होती हैं? और why do we have rainy day in school during extreme monsoon? Rainy day हो जाता है एक्सट्रीम मानसून में, आपको पता है ना क्यों? The extreme weather condition are not good for our health. ये जो समर है या विंटर है या रेनिंग सीजन है, इनमें छुट्टियाँ हो जाती हैं आप लोगों की। क्यों हो जाती हैं? क्योंकि ये आपके स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता है।
They may cause different types of diseases and accidents. इससे अधिकतर बीमारियाँ और दुर्घटनाएँ होती हैं। To remain safe during extreme summer, winter and monsoon, we should follow these precautions. अगर अपने आप को ज़्यादा गर्मी से, ठंडी से और मानसून से बचाना है तो नीचे दिए हुए प्रिकॉशंस को फॉलो करना चाहिए। Extreme summer condition are experienced in our country during the month of April, May and June. इसीलिए देखिए जून के महीने में आपकी छुट्टी होती है। क्यों होती है? क्योंकि अप्रैल और मई में उतना ज़्यादा गर्मी नहीं होती है, लेकिन जून के महीने में बहुत होती है। The hot dry local winds called loo also blow in plains in these months. यानी कि अप्रैल, मई और जून के महीने में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और लू चलनी स्टार्ट हो जाती है। जब लू चलती है तो आपको बहुत ज़्यादा बॉडी में गर्मी लगती है। तो इसीलिए उससे बचाने के लिए नीचे कुछ स्टेप्स दिए जा रहे हैं जिन्हें हमें फॉलो करना चाहिए। Don't go out during the afternoon. दोपहर के समय हमें बाहर नहीं निकलना चाहिए, ठीक है। Cover your entire body while going out. अगर आप बाहर जा रहे हो तो अपनी पूरी बॉडी को क्लोथ से कवर कर लो। ड्रिंक लॉट्स ऑफ वाटर, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए। ईट फ्रूट्स लाइक मेलन, क्योंकि इनमें वाटर की कैपेसिटी ज़्यादा होती है। Watermelon, cucumber which have high water content. Melon, watermelon, cucumber, इनमें से सबसे ज़्यादा क्या होता है? वाटर प्रेजेंट होता है, इसीलिए हम इन चीज़ों को खाते भी हैं। Don't eat spicy fried foods, यानी कि हमें स्पाइसी और फ्राइड फूड नहीं खाना चाहिए। Drink lime water और mango water if you feel hot. यदि आपको ज़्यादा गर्मी लगे तो आपको लाइम वाटर यानी कि नींबू का जूस, मैंगो वाटर, आम का रस पीना चाहिए। ओके, समर सीजन पे देखिए क्या होता है। समर सीजन पे हमें क्या होता है? Extreme winter condition are experienced in our country in the month of December and January. Winter season कब स्टार्ट हो जाता है? जनवरी और दिसंबर में आप लोगों की छुट्टियाँ होती हैं, कभी-कभी होती हैं, कभी-कभी नहीं होती हैं। This is snowfall in the mountain region. Mountain यानी कि पर्वतीय क्षेत्रों में अधिकतर बरसात होती है। किसकी बरसात होती है? स्नोफॉल, बर्फबारी होती है, जिसकी वजह से दिसंबर और जनवरी में प्लेन्स एरियाज में बहुत ज़्यादा ठंड होती है। इस उस कंडीशन पे छुट्टी दे दी जाती।
अगर कोई काम के लिए बाहर जाता है तो उसके लिए don't go in the open area early in the morning और लेट एट नाइट। ना तो सुबह जल्दी जाना चाहिए और ना ही देर रात को बाहर जाना चाहिए, right. Cover the body with woollen clothes, हमें वूलन क्लोथ से अपनी बॉडी को कवर करना चाहिए। Use cap and gloves during sir winter months, winter months के महीने में हमें ग्लव्स और कैप्स का यूज करना चाहिए। Don't drink cold drink और ईट आइसक्रीम, ना तो आइसक्रीम खानी चाहिए और ना ही कोल्ड ड्रिंक पीना चाहिए। लेकिन हम देखते हैं कि जब किसी के यहाँ पे फंक्शन होता है, मैरिज होती है, तो लोग सबसे ज़्यादा आइसक्रीम और कोल्ड ड्रिंक ही खाते हैं ना। आइसक्रीम खाते हैं, कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, दोनों चीज़ें नहीं खा सकते हैं। कोल्ड ड्रिंक खा सकते हो बताइए? नहीं खा सकते हो। पानी खा सकते हो? नहीं पी सकते हो। Consume hot drinks like tea, coffee etc to keep yourself warm. तो आप लोग कोल्ड ड्रिंक और आइसक्रीम की जगह पे टी और कॉफ़ी को यूज़ कर सकते हो, जिससे कि आपकी बॉडी गर्म हो सकती है। Don't travel in the road is not visible due to fog. यदि फॉग या कोहरा ज़्यादा पड़ रहा हो तो हमें ट्रेवल नहीं करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? उससे आपके आगे के आने वाले व्हीकल्स दिखाई नहीं देते, इससे एक्सीडेंट हो सकता है। ठीक है। रेनिंग सीजन में क्या होता है? In raining season comes between June and August. June and August monsoon disrupt the normal life. Excessive rain may lead to floods. ये जून और अग-, जून जुलाई अगस्त के महीने में होता है। जैसा कि अगस्त महीना चल रहा है आजकल, नदियों में एक्सेसिव वाटर है, बहुत ज़्यादा बारिश है हुई तो इसकी वजह से पानी ज़्यादा नदियों में भर भर गया है। तो अब ये वाटर क्या होगा, किसी गांव, शहर, किसी नगर को बर्बाद कर देगा। तो इससे बचना चाहिए। Don't go outside during heavy rain. ज़्यादा बरसात हो तो हमें बाहर नहीं निकलना चाहिए। Use umbrella and rain coat while going out in the rain. यदि हम बाहर जा रहे हैं तो अम्ब्रेला और रेन कोट का यूज करना चाहिए। Don't step in the puddles of water on the road. हमें बहते हुए पानी में नहीं चलना चाहिए। It may lead and open gutter. ये कहीं अगर आप जा रहे हो, आपको नहीं पता है, अनजान शहर में पता चला कहीं गटर ही ओपन है, आप जाते हो उस गटर में चले जाते हो, एक्सीडेंट हो सकता है। Stay away from the electric poles during raining season. बिजली के खंभों से हमें दूर रहना चाहिए।
बरसात के सीजन में क्यों रहना चाहिए? क्योंकि आपको पता है इलेक्ट्रिसिटी वाटर से बनती है और जब वाटर गिरेगा इलेक्ट्रिसिटी पे तो उससे आपको करंट लग सकता है। Don't touch the electric switches and appliances, तो आपको इलेक्ट्रिक स्विच और एप्लियंसेस छूना नहीं चाहिए बरसात के सीजन में। Eat fresh food as stale food may lead to stomach ailments, यानी कि रेनिंग सीजन में हमें बासी खाना नहीं खाना चाहिए, ताज़ा खाना चाहिए। अगर बासी खाओगे तो उसमें से जो फंगस या बैक्टीरियाज रेनिंग सीजन में ज़्यादा हो जाते हैं वो आपके फूड को ख़राब कर देते हैं। अगर आप खाओगे तो आपका फूड यानी आपका पेट खराब हो सकता है। Use mosquito net and creams as guard against the mosquito, क्योंकि बरसात के सीजन में मच्छर ज़्यादा हो जाते हैं, इसलिए आपको क्या चाहिए, मॉस्किटो नेट यूज़ करना चाहिए या फिर क्रीम यूज़ करना चाहिए, जिससे कि आपकी बॉडी में मच्छर ना बैठ पाए, आपके ब्लड सक ना कर पाए। ठीक है, तो मच्छर से ब्लड ही नहीं सक करता है, अपना लार्वा भी आपकी बॉडी में छोड़ देता है। इससे क्या होता है, आपकी बॉडी में मलेरिया के पैरासाइट्स मिल जाते हैं, सिम्टम्स मिलते हैं, तो आपको ठंड लग के बुखार आना शुरू हो जाता है। ठीक है, ये डेंगू मॉस्किटोज से होता है। तो इस तरीके से हमने आज पढ़ा कि सेफ्टी क्यों ज़रूरी है, सेफ्टी रोड पे भी ज़रूरी है और डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की वेदर्स भी ज़रूरी हैं। अब पब्लिक प्लेसेस है वो हम आप लोगों से कल डिस्कस करेंगे। Okay, thank you, thank you for watching this video, have a nice day.